पिछले तीन साल में ना नीट की जो Cutoff है वो इंक्रीज होती जा रही है। जैसे कि एग्जांपल दिखा देता हूँ, 2022 में अगर आप 615 मार्क्स लेकर आते हैं ना तो आपकी रैंक अप्रॉक्स अप्रॉक्स आती 12000, जबकि 2023 के अंदर अगर आपके 615 नंबर आए होंगे तो आपकी रैंक आई होगी 20,000 से भी ज्यादा। वहीं पर अगर आपके 2022 में 660 नंबर आए होते, जो कि बहुत ज्यादा है, उसमें आपकी रैंक आती 2.6 के, मतलब 2600 के आसपास। जबकि अगर आपके 2023 में इतने मार्क्स आए होते तो आपकी रैंक होती 5000, जो कि डायरेक्टली दो गुना होता है। तो आप खुद सोचो इतना कंपटीशन इंक्रीज हो रहा है। अब सवाल ये उठता है 2024 और 2025 में क्या है कंपटीशन और इंक्रीज होगा या फिर डिक्रीज होगा, और अगर इंक्रीज होगा तो हम उस कंपटीशन के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन को कैसे चेंज कर सकते हैं। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम है Prashant, mentor of thousands of students, और ये है हमारा नीट का चैनल। देखो यार, ये जो सवाल पीछे स्क्रीन पे लिखा है ये बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे हैं, क्योंकि शायद आपके कोचिंग में आपके टीचर ने आपको ये बोल दिया होगा कि इस बार तो कंपटीशन और इंक्रीज होगा, क्योंकि 2023 में अचानक से कंपटीशन ऑलमोस्ट डबल हो गया, तो अब सबको लग रहा है कि यार अगले दो साल तो बहुत इंक्रीज होगा। बट ये चीज पूरी तरह से सच नहीं है। देखो पहले बता देता हूँ, आज तुम्हें डीमोटिवेट करने नहीं आया, आज तुम्हें रियलिटी थोड़ी बहुत बताने आया हूँ कि जितना तुम सोच रहे हो ना कंपटीशन इंक्रीज होगा, शायद उतना नहीं होगा, और उस कंपटीशन को तुम बहुत आसानी से बीट कर सकते हो अगर तुम इन चीजों को फॉलो करते हो। तो सबसे पहले ये देखते हैं कंपटीशन इंक्रीज हुआ क्यों है। सबसे पहला रीजन जो तुम्हें पता ही है कि इतने सारे लोग पेपर देने लगे हैं अचानक से। इस साल शायद 2024 के अंदर शायद आप मान लो 22 लाख से भी ज्यादा बच्चे देने वाले हैं पेपर, बहुत ऑब्वियस सी बात है, इस साल देंगे देंगे इतने सारे स्टूडेंट्स। अपने 2023 के अंदर लगभग लगभग 21 लाख तक के स्टूडेंट्स ने फॉर्म फिल करा था, तो नंबर हर साल इंक्रीज होता जा रहा है, इस साल भी इंक्रीज होगा। बट एक और रीजन है जिसकी वजह से कंपटीशन इंक्रीज होता है, जो कि मैं आपको यहां पर स्क्रीन पर दिखा देता हूं, जो कि है अपना डिफिकल्टी एनालिसिस। अगर आप डिफिकल्टी एनालिसिस को बहुत ध्यान से देखोगे ना, तो अचानक से क्या हुआ है ना कि पेपर का जो लेवल है ना वो डिक्रीज होने लगा है। 2018 में पेपर तो यहां पर आता था और 2023 का जो डिफिकल्टी ऑर्डर है वो आने लगा है यहां पर। तो अचानक से जो डिफिकल्टी लेवल है ना वो डिक्रीज हो गया है, जिसकी वजह से Cutoff इंक्रीज हो रही है। बट अगर आप ध्यान से देखो ना तो 2020 के अंदर भी उतना ही डिफिकल्टी लेवल था जितना 2023 के अंदर था। तो 2023 के अंदर अचानक से कंपटीशन कैसे इंक्रीज हो गया, ये कैसे हुआ? ये हुआ क्योंकि 2023 के अंदर बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये पता चल गया कि पेपर हमें कैसे उसके लिए पढ़ाई करनी है, ठीक है, जो कि अभी तक शायद 50-60% लोगों को नहीं पता। कुछ स्टूडेंट्स को पता चल गया कि पेपर कैसे बन रहा है और उसके लिए प्रिपरेशन कैसे करनी है। और अगर तुम्हें भी इस कंपटीशन से छुटकारा पाना है ना, इस कंपटीशन से ऊपर बढ़ना है, तो तुम्हें अपनी प्रिपरेशन के अंदर थोड़े बहुत चेंजेस लाने पड़ेंगे। उन चेंजेस को समझाता हूं, बहुत ध्यान से सुनते चलना, शायद ये एक वीडियो तुम्हारी नीट प्रिपरेशन को बदल दे। जो अभी तक तुम करते आ रहे हो गलतियां, उन सारी गलतियों को बदल दे, और ये जो कॉम्पिटिशन है ना, इससे तुम ऊपर उठ जाओ और एक बहुत अच्छी रैंक उखाड़ लाओ। देखो सबसे पहला पॉइंट देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या है, majority of students are confused about NCERT. अब प्रॉब्लम क्या है ना, देख पैटर्न सबको पता है, सबको पता है पेपर आ रहा है आसान, पेपर आ रहा है एनसीईआरटी से, चाहे वो केमिस्ट्री हो, चाहे वो अपनी फिजिक्स हो, चाहे अपनी बायोलॉजी हो, सबको पता है। बट फिर भी अभी भी अभी भी लोग एनसीईआरटी नहीं पढ़ रहे। हाँ, ये रियलिटी है। हम क्या कर रहे हैं, एनसीईआरटी के शॉर्ट नोट्स पढ़ लेते हैं, हमारे कोचिंग ने जो पढ़ाया है वो पढ़ लेते हैं, कोचिंग के मॉड्यूल पढ़ लेते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी तो कौन ही पढ़ता है, हम तो भैया कोचिंग के मॉड्यूल कर रहे हैं। अगर हम कोचिंग के मॉड्यूल कर रहे हैं तो एनसीईआरटी की क्या जरूरत। सबसे बड़ी मूर्खता, सबसे बड़ी बेवकूफी। मॉड्यूल छोड़ो, केवल और केवल एनसीईआरटी पे एक बार फोकस लगा देना, एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन पढ़ लेना। मैं किताबों की बात नहीं कर रहा हूँ, NCERT line by line books खरीद लो, नहीं, जो तुम्हारे खुद के पास है ना एनसीईआरटी, उसको पढ़ो, खुद से अंडरलाइन करो इंपॉर्टेंट चीजें। जब वहां पर टाइम लगाओगे रैंक आएगी। एक भी मुझे टॉपर बता देना जिसने बहुत अच्छा स्कोर करा हो नीट के अंदर और उसने एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ी हो, खुद ने अंडरलाइन करके, किसी और की किताब नहीं, खुद ने। बता दो एक भी टॉपर। ऐसा नहीं है टॉपर, क्यों? क्योंकि जरूरत है। बट हम ऐसी इंपॉर्टेंट चीज को ही नेग्लेक्ट कर रहे हैं। दूसरा पॉइंट क्या है? दूसरा पॉइंट है मॉड्यूल्स पढ़ना बंद कर दो, ये मैंने आपको बता ही दिया। हमें क्या है ना, हमें वो शौक लगे हुए हैं बड़ी चीजों के कि यार भैया हम ना पहले बड़ी चीज करते थे, हमने तो मॉड्यूल्स निपटा दिए, ये प्रीवियस ईयर क्या होता है, है ना। सबसे बड़ी बेवकूफी। हमें क्या करना है, एनसीईआरटी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। देखो यार, सबको पता है पेपर एनसीईआरटी से आ रहा है, सबको पता है पेपर आसान आ रहा है, और सबको ये भी पता है कि पेपर अगर हमें अटेम्प्ट करना है कम समय के अंदर तो हमें क्वेश्चन चीजें आनी चाहिए। मतलब मैंने क्वेश्चन को पहले से प्रैक्टिस करा होना चाहिए। अगर एक क्वेश्चन फिजिक्स का ऐसा आ गया ना जो तुमने नहीं देखा अपनी प्रिपरेशन के दौरान, तो तुम अपने पेपर के अंदर, नीट एग्जाम के अंदर उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट ही नहीं कर पाओगे। पता है क्यों? उस समय पर बहुत ज्यादा प्रेशर होता है, आपका दिमाग नहीं चल रहा होता, आपका दिमाग उन्हीं क्वेश्चंस पे चलेगा जो आपने ऑलरेडी एक बार देखा हो। इसलिए मैं बोल रहा हूँ एनसीईआरटी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो, मॉड्यूल वगैरह छोड़ो यार। मॉड्यूल वगैरह उन स्टूडेंट्स को करना है जो कि अभी इलेवंथ के अंदर है। अगर तुम ट्वेल्थ में हो, ड्रॉपर में हो, एनसीईआरटी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे अपना फोकस बनाकर रखना है। अगला पॉइंट क्या है, लेस प्रैक्टिस मोर थ्योरी। सबसे बड़ी क्या कर रहे हैं लोग मिस्टेक, क्या मिस्टेक है, थ्योरी पे बहुत ज्यादा समय खराब कर रहे हैं। हमें क्या करना है, हमें करनी है ज्यादा प्रैक्टिस। थ्योरी पे समय खराब नहीं करना है। लोगों को लग रहा है कि यार बायोलॉजी है तो थ्योरी पढ़ लेते हैं, है ना, उतना इनफ हो जाएगा। नहीं, क्वेश्चन प्रैक्टिस करो यार, क्या कर रहे हो। अगर आपके पास कोई आप ऑनलाइन कोचिंग आपने ले रखी है, वेल एंड गुड है। अगर आपने किसी का सब्सक्रिप्शन ले रखा है, वेल एंड गुड है। अगर नहीं ले रखा है तो मैं आपको बोलूंगा कहीं का ले लेना। मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूं क्योंकि लोगों को लगता है पेड प्रमोशन चल रहा है, नहीं, मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, आपकी मर्जी जहां का आपको उठाना है। बट एक ऐसा सब्सक्रिप्शन लो जिसमें कि आप डेली टेस्ट दो। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे सवाल का उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। थ्योरी पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होता। अगला पॉइंट क्या है, इग्नोरिंग कंपटीशन। बहुत बड़ी गलती। हम क्या कर रहे हैं ना, हम डर की वजह से मॉक टेस्ट नहीं दे रहे हैं, है ना। आपकी कोचिंग के अंदर होते होंगे ऑल इंडिया मॉक टेस्ट, अगर आप एक अच्छी कोचिंग के अंदर हो, अगर आप ऑफलाइन कोचिंग के अंदर हो तो, तो होते ही होंगे। उसके अंदर आपकी रैंक भी पब्लिश होती होगी। वो रैंक पता है क्यों इंपॉर्टेंट होती है? वो इसलिए इंपॉर्टेंट होती है, वो आपको रियलाइजेशन दिलाती है कि देख हजार बच्चों के अंदर तू यहाँ स्टैंड करता है, कंपटीशन तो 20 लाख में है, या ऑफलाइन में तो फिर भी लोग जाते हैं देने, ऑनलाइन में कोई टेस्ट ही नहीं दे रहा है। अगर तुम ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज किसी की ले सकते हो, लो, अच्छी कोचिंग की, ठीक है। अगर तुम ड्रॉपर हो या फिर ट्वेल्थ में तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इलेवंथ वाले हो तो चलो ठीक है अगले साल ले लेना, बट ट्वेल्थ वाले हो तो किसी की ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज उठा लो। हर महीने टेस्ट होते हैं, वो जाकर दो, तुम्हें अपनी रैंक पता चलेगी, तुझे कंपटीशन के बारे में पता चलेगा। और एक लास्ट और एक फाइनल पॉइंट बता देता हूं, ये जितना भी मैंने एनालिसिस कराना कि पिछले पांच साल में कैसे ट्रेंड चेंज हुआ है, कैसे अपना जो पेपर है वो चेंज हो रहा है और आगे कैसे चेंज होगा, तो मैं आपको बता देता हूँ, कंपटीशन इंक्रीज नहीं हो रहा। लोगों को बहुत बड़ी ये प्रॉब्लम है कि यार अचानक से कंपटीशन इंक्रीज हो गया। नहीं, कंपटीशन इंक्रीज नहीं हो रहा, कंपटीशन तुम्हारा है ही नहीं बाईस लाख में, कंपटीशन तो वही है एक दो लाख बच्चे, उन्हीं में ही पड़ा हुआ है कंपटीशन, तो बाकी सब तो भीड़ है, रियलिटी है। बट ये जो भीड़ और ये जो टॉपर है ना, इनके बीच में पता है क्या डिफरेंस है? डिफरेंस है ये, आज के समय पर, आज से अगर मैं पांच साल पहले की बात करूं ना, तो नीट के अंदर डीप कॉन्सेप्ट पूछे जाते थे, बट आज डीप कॉन्सेप्ट नहीं पूछते, आज पूछते हैं बेसिक कॉन्सेप्ट्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। हम क्या कर रहे हैं ना, बड़ी बड़ी किताबों के पीछे भाग रहे हैं कि ये भी कर लें, ये भी कर लें, हमारे टीचर ने इतने मोटे नोट्स बना दिए उसको पढ़ रहे हैं। नहीं, बेसिक कॉन्सेप्ट्स पे काम करो, डीप कॉन्सेप्ट्स के पीछे मत भागो। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि जब हमारा नीट के एग्जाम में पूछे ही नहीं जा रहे डीप कॉन्सेप्ट्स, तो हमें पढ़ने की जरूरत क्या है। फिर बच्चे बोलते हैं कि भैया अगर बाय चांस डीप कॉन्सेप्ट के सवाल आ गए तो कितने आएंगे, कितने आएंगे? मुझे एक बात बता, तू पिछले पांच साल के पेपर उठा ले, कितने क्वेश्चन आते हैं जो कि बहुत टफ आते हैं या फिर एनसीईआरटी के बाहर आते हैं बायोलॉजी में, तू खुद बता दे, ढूंढ ले कितना आया पिछले में, पांच छह, बस चार पांच, इतनी आए ना, इससे ऊपर तो नहीं आए ना। तुम क्या कर रहे हो, तुम उस छोटे से वेटेज के पीछे भाग रहे हो, जबकि तुम्हें भागना है बड़े वेटेज की तरफ जो कि एनसीईआरटी वाला पोर्शन है। हम डीप कॉन्सेप्ट के पीछे भाग रहे हैं, अरे यार पता है मेरे टीचर ने तो ये पढ़ा दिया जो कि बहुत खतरनाक है, हमें तो एमबीबीएस का पढ़ा रहे हैं अभी से, है ना, खुश हो जाते हैं। पहले नीट क्रैक कर लें, फिर एमबीबीएस की बातें भी करेंगे बैठ के। नीट क्रैक नहीं हो रहा, एमबीबीएस की बातें करनी है क्या, हमें तो एमबीबीएस का पढ़ा दिया आज ही, खुश हो जाते हैं, है ना। स्पेशली इलेवंथ वाले बच्चे खुश हो जाएंगे, यार हमें तो बहुत डीप पढ़ा दिया। वो डीप से पता है हो क्या रहा है, तेरे नोट्स मोटे हो रहे हैं और वो नोट्स बाद में तेरे से रिवाइज नहीं होंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, कोई टीचर खुल के इन चीजों के बारे में बात नहीं करता। मैं तुम्हारा अपना भैया हूं, अपना बड़ा भाई मान लो मुझे, इसलिए मैं तुम्हें बता रहा हूँ खुल के होता क्या है एक्चुअल में कोचिंग के अंदर। तो इस बात को याद रखना, आपके जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, डीप कॉन्सेप्ट्स उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। ये जो ट्रेंड बन रहा है ना, इस ट्रेंड को तुम ब्रेक कर सकते हो अगर तुम इन चीजों को फॉलो करते हो। कंपटीशन से मत डर यार। तुझे कितनी सीट चाहिए? दस, बारह, पचास, सौ? नहीं ना, एक, एक ही चाहिए, मिल जाएगी। एक सीट चाहिए ना, एक ही चाहिए, मिल जाएगी यार। क्यों घबरा रहे हो, डरो मत, अपना काम करो, अपना बेस्ट लगाओ, मिल जाएगी। इन चीजों को याद रखना। शुक्रिया एवरीवन, मेरा नाम है प्रशांत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।